क्या आप सब जानते हैं कि वेडिंग रिंग हमेशा बाय हाथ की चौथी उंगली में ही क्यों पहनी जाती है क्या आप सब जानते हैं कि मच्छडों के उड़ने से भिन भिन की आवाज क्यों आती है और क्या आपने कभी सोचा है कि पुराने समय के राजा हमेशा सीरियस होके ही फोटो क्यूं खिचवाते थे अगर आप इन सब कोस्टेंस का आंसर जानना चाते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में रेंडम फेक्ट्स की बारिश होने वाली है अगर आप भी हर दिन नहीं नहीं फेक्ट्स चानना चाते हो तो अभी सब्सक्राइब करो इस चनल को और साथ में जो बेल आइकन होगा उसे भी दबा देना ताकि इस चनल से जुड़ी जनकारी सबसे पहले आप तक पहुंच पाए नमबर 10 कि आप सब जानते हैं कि पेराशूट कोकोनट ओईल जो एक ब्यूटी प्रोड़क्ट है उसे आप खाने में भी यूज कर सकते हो पेराशूट ओईल की जो बॉटल होती है उस पर कहीं भी हैर ओल नहीं लिखा होता क्योंकि ये सिर्फ प्यूटी प्रोड़क्ट ही नहीं है ये FSSAI द्वारा अप्रूवड है कि इसे खाया भी जा सकता है सच में अमेजिंग नमबर 9 नॉर्थ कोरिया का कानून बहुत ही स्ट्रिक्ट है इस बात का अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हो कि अगर कोई आदमी नॉर्थ कोरिया में कोई क्राइम करता है तो इसकी सजा उसके साथ साथ उसकी आने वाले तीन पीडियो को भी भुगतनी पड़ सकती है क्या अब सब जानते हैं कि मिलखा सिंग ने भाग मिलखा भाग मूवी की अनुमती देने के लिए मूवी प्रोडक्शन कमपनी से सिर्फ एक रुप्या लिया था सच में सलाम है सर को आपने रेड बुल का टैग लाइन सुना होगा कि यह आपको पंक देता है यूएसे में एक आदमे ने रेड बुल पर केस कर दिया कि इसे पीने से उसके पंक नहीं आए और कमपनी को इसके लिए जुर्माने के रूप में 93 करोड रुपे देने पड़े थे कुछ लोग वेट बढ़ने से परेशान हो जाते हैं लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि बुलू वेल का बच्चा अपने पहले साल में हर रोज 90 किलो से ज्यादा भारी होता जाता है उसके वजन में हर रोज 90 किलो बढ़ता जाता है फोटो खिसते समय हम से चीस कहते हैं ताकि अमारे चेरे पर इसमाईल आ सके लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि लगबग 100 साल पहले विक्टोरिया नहरा में लोग फोटो खिसते समय से प्रियूंस कहते थे ताकि फोटो में उनके चेरे पर गंबीरता दिखे दरसल उस समय जादा हसने वालों को गरीब और सराप पीने वालों के साथ जोड़ कर देखा जाता था शायद यही वज़य है कि पुराने समय के राजाओं की फोटो में कहीं समाइल नहीं होता था नमबर फोर क्या आपने कभी गौर किया है कि ताश के पत्तो में चार राजाओं में से तीन राजाओं की तो मुचे होती हैं पर एक राजा की मुचे नहीं होती और वो राजा होता है किंग ओफ हार्ट्स ब्रिटिस निउस्पेपर दा गारजियन के अनुसार सुरू में इस राजा की भी मुचे होती थी पर एक बार जब कार्ट्स को रिडिजाइन किया जा रहा था तब डिजाइनर उसकी मुचे बनाना भूल गया और तब से किंग ओफ हार्ट्स बिना मुचो वाला राजा हो गया शुतर मुर्ग के आखें उसके दिमाग से जादा बड़ी होती है यानि उसका दिमाग बहुत ही छोटा होता है यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी होता है और इसके दोड़ने की स्पीड 60 से 70 किलोमेटर पर आवर तक की हो सकती है आपने मच्चडों को तो देखा ही होगा जब वो उड़ते हैं तब उनके पंकों से बिन बिन की आवाज आती है इसके पीछे की वजाए यह है कि मच्चड एक सेकिंड में अपने पंकों को 300 से 600 बार फड़ाते हैं इसलिए इनके पंकों में से बिन बिन की आवाज आती है क्या आपने कभी सोचा है कि wedding ring हमेशा left hand के चौती उंगली में क्यों पैनाई जाती है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योकि left hand की चौती उंगली में जो नसे होती है वो सीधा हाट तक पहुंसती है यही वो वजह है कि चौती उंगली को रिंग फिंगर भी कहा जाता है कई कल्चर्स में वेडिंग रिंग पहनाने के लिए हाथ तो बदल जाते हैं यानि लेफ्ट हैंड का राइट हैंड तो हो जाता है पर फिंगर सेमी रहती है आशा करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्गुल मत भूलना तैंक्स पूर वाचेंग